करण लगने से हुई 24 वर्षिय जावेज शेक की मौत, दो बच्चे हुए यतीम, दो घंटे तक पड़ी रही लाश, सेट जाकने तक नहीं आगा मैं रफिक कामदार, एंदोस्तानी रिपोर्टर में आपका स्वागत है मंगलवार 29 जून को, उत्तरश्यू में गोटे घर परीसर है, गोटे घर में एक कंटेनर बनाने का कारखाना है यहां पर शिल्फाटा के ठाकूर पाड़ा में मुनीर कंपाउंड है, यहां का निवासी, 24 वर्षे जावेज शेक काम कर रहा था यहां पर इलेक्ट्रिक सप्लाई जो ली गई है, बताते हैं कि बड़ी लचर है उसकी विवस्ता और इलेक्ट्रिक के सप्लाई की तार खुले होने की वज़े से काम करने के दोरान कपड़ा बदलने के लिए गया था जावेद और उसको वो इलेक्ट्रिक करंड का शिकार हो गया उसकी चपेड में आ गया और करंड लगने के बाद तडपता हुआ डेड़ दो घंटे तक जावेद वहीं पड़ा रहा जिस सेट के पास काम करता है दो नाम सामने आये हैं एक सेट का नाम जावेद है जो फिलाल आसाम में है बताए जा रहे हैं दूसरा सेड जो है वो कोई रमीज है, रमीज यहां मौजूद हैं, मगर रमीज की इनसानियत नहीं जागी, नहीं किसी और की इनसानियत जागी, जावेद जो है तकरीबँं डेल से दो घंटा उस गोटे घर के कंटेनर बनाने वाले कार खाने की जमीन पर तड़ता पड़ा और किसी ने उसकी कोई मदद नहीं की वक्त रहते अगर जाविद को अस्पताल पहुचा दिया जाता तो हो सकता है जाविद की जान बच सकती थी आपको बता दे ठाकूर पाड़ा मुनिर कंपॉंट शिल फाड़ा में रहने वाला जाविद शेक ये मृतक जो है ये विवाहित है इसकी पत्नी है दो बच्चे है जो अब यतीम हो चुके हैं वही शेल डाइगर पुलिस्टेशन में एक्सिदेंटल डेथ रेजिस्टेशन आकास्मिक मौत का मामला दर्श तो हुआ है मगर क्या पुलिस माली को दुआना जो लापरवाई बरती गई है बिजली आपूरती के केबल या तारे जो खुली छोड़ी गई है उस वज़ह से लापरवाई की वज़ह से ये जो दुरगटना हुई है जाविद के साथ तो जाविद के यतीम बच्चों और पत्नी को इंसाफ देगी क्या उसे मौवजा मिल पाएगा ऐसा कहने की वज़ह क्योंकि जो लापरवाई है वो तो हमने आपको बता दी साथ ही में ये भी बता दी ये सुबो तकरीबन साड़े दस ग्यारा बजे की घटना है जो बिजल से साफ होता है कि कितनी बड़ी लापरवाई का मामला है और शिल डाइगर पुलिस्टेशन को चीए कि मानवी आधार पर इस मामले की जांच करते हुए जाविद के परिवार को इंसाफ दिलाए जाकट मैंले घटना है जाई ही जाञा से कि द्णी उया खोड़ीक थैसटों, घटना है घ्राइथा जाएथा जाखव्टय Tillुनि यह भुच्ण झाल झाल